दोस्तों, आज मैं आपको Bajaj Pulsar R S two hundred का ग्रे मेटालिक कलर दिखाने वाला हूँ। दोस्तों Bajaj Pulsar R S two hundred में अभी ब्लैक अलॉय व्हील्स अपडेट हो चुका है 2022 मॉडल में। और इस बाइक का जो ग्लॉसी ग्रे मेटालिक कलर है, काफ़ी बढ़िया कलर है, आप देख सकते हैं। इसमें जो अलॉय व्हील्स अपडेट हुआ है, उसके बारे में एक डिटेल में आपको वाटर वॉक अराउंड देने वाला हूँ। दोस्तों, पहले इसमें वाइट अलॉय व्हील्स आता था, अभी इसमें पुराने अलॉय व्हील्स यानी कि ब्लैक अलॉय व्हील्स को ही अपडेट करके दिया गया है। और इस बाइक के बारे में डिटेल रिव्यू आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर ले, ताकि आगे आने वाले सब अपडेट आपको मिल जाए। इंजन का बात करें तो engine as it is same है, कोई भी इंजन पावर इसमें बदलाव नहीं किया गया है। 199 सीसी का triple spark liquid cooled engine है, जो कि फोर वाल्व टेक्नोलॉजी के साथ आता है। 24.5 PS and 18.7 newton metre का टॉर्क जनरेट करता है। और हैंडल बार भी अपलिफ्टेड है, जैसे पहले मिलता था। एंड स्विच गियर कंसोल भी काफ़ी बढ़िया है, स्विच गियर का क्वालिटी काफ़ी डिसेंट इसमें आपको प्रोवाइड किया गया है। वही पुराना मीटर कंसोल अभी भी इसमें आ रहा है, जिसमें अभी side stand engine cut off का जो सिंबल है वो जुड़ गया है इसमें। और राइट साइड के हैंडल बार में हॉर्न, माफ़ कीजिएगा, सेल्फ स्टार्ट का switch and engine kill switch देखने को मिल जाता है। इंजन काफ़ी रिफाइंड है, ट्रिपल स्पार्क इंजन है। इस इंजन से आपको अच्छा खासा कवरेज, माइलेज कवरेज मिल जाएगा। लगभग आप 40 से 45 के एम पी एल का माइलेज अराउंड एक्सपेक्ट कर से करके चल सकते हैं। Side stand engine cut off इसमें अभी ऐड हो चुका है। सिक्स फीट गियर बॉक्स इसमें अभी आ रहा है। अब दोस्तों बात करें टायर सेक्शन का, तो पीछे आपको 130 बाई सेवेंटी साइज़ के 17 इंच वाले ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। एंड फ्रंट में 80 बाई हंड्रेड प्रोफाइल का, माफ़ कीजिएगा, हंड्रेड बाई एटी प्रोफाइल का 17 इंच वाले ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस भी आपको डिसेंट सा मिल जाता है। और ऑयल कूल्ड इंजन है, ऑयल कूल्ड का जो फिल्टर है वो आप साइड में देख सकते हैं। और साइड में आपको थोड़ा थाई पैडिंग देखने को मिल जाता है, जो कि राइड के दौरान काफ़ी बढ़िया फील आपको दे देता है। फ्रंट का जो वाइज़र है वो भी देख सकते हैं। प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प है, माफ़ कीजिएगा, प्रोजेक्टर हेडलैम्प है, उसके ऊपर एलईडी बाई डीआरएल इसमें आपको प्रोवाइड किया जाता है। पीछे पल्सर आरएस का signature LED tail lamp and turn indicator भी एलईडी में प्रोवाइड किया गया है। डुअल चैनल एबीएस में ये गाड़ी आपको मिल जाएगा। पीछे का जो जो नंबर प्लेट लाइट है वो भी केटीएम का यूज़ किया गया है, यानी कि जो एलईडी नंबर प्लेट लाइट है वो इसमें यूज़ किया गया है। फ्रंट में 300 हंड्रेड mm का डिस्क ब्रेक एंड पीछे 230 mm का डिस्क ब्रेक इसमें आपको प्रोवाइड किया जाता है। ब्रेकिंग के मामले में काफ़ी बढ़िया है ये बाइक। अब दोस्तों बात करें प्राइसिंग का, तो कोलकाता में इस बाइक का On Road Price आपको लगभग दो लाख पाँच हज़ार के आसपास देखने को मिल जाएगा। और Down payment में अगर लेना चाहे तो आपको टाटा कैपिटल के Down payment में आपको लगभग ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के Down payment आपको मिल जाएगा।
और दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में शोरूम का कॉन्टैक्ट डाल दिया है, तो उधर आप चेक करके कॉल कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। एक ज़्यादा कुछ अपडेट इसमें नहीं हुआ है, लेकिन जो कलर अपडेट हुआ है और जो ब्लैक एलॉय व्हील अपडेट हुआ है मैं आपको मैंने बता दिया। काफ़ी छोटा सा एक बेसी एग्जॉस्ट इसमें दिया गया है एंड बाकी तो आप देख ही सकते हैं। आपको कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताएं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.